क्वेश्चन क्या कह रहा है, सबसे पहले पढ़ो, है ना। So that one and only one out of n, n plus two, n plus four is divisible by three, where n is any positive integer. तुम्हें इसमें क्वेश्चन ही नहीं समझ में आ रहा होगा सबसे पहले तो। तो क्वेश्चन समझो क्या कह रहा है कि जो हमारे नंबर्स हैं जो तीन से डिविजिबल होने वाले, मतलब जिसमें तीन से भाग लग जाएगा, वो या तो एन टाइप के होंगे या एन प्लस टू टाइप के होंगे या एन प्लस फोर टाइप के होंगे, है ना। चाहे आप कोई भी any positive odd integer, sorry integer ले लीजिए, कोई भी, एन का वैल्यू क्या लेना है, पॉजिटिव इंटीजर, पॉजिटिव इंटीजर। तो पॉजिटिव इंटीजर क्या होता है बता दो, one two three four five six, ये सब होते हैं। तो एन का जो वैल्यू डालोगे तो या तो इस टाइप का नंबर देखो, या तो इस टाइप का नंबर देखो, या तो इस टाइप का नंबर देखो। जैसे मान लो कि एन का वैल्यू हम वन डालें तो वन डालेंगे तो ये वन मिलेगा और ये वन प्लस टू मिलेगा और ये वन प्लस फोर मिलेगा। तो ये देखो ये कितना आया, थ्री आया ना, ये फाइव आया, ये वन आया। तो हम क्या बोले कि एन का वैल्यू अगर डालोगे वन, मान लो इंटीजर, कोई भी इंटीजर, तो जब तीन से डिविजिबल होने वाले हैं या तो इस फॉर्म के नंबर मिलेंगे या इस फॉर्म के मिलेंगे या इस फॉर्म के मिलेंगे। समझ में आ रहा है? कभी भी तुम अब इस फॉर्म का मतलब क्या होता है, पहले देखो बड़ी कंफ्यूजन होती है बच्चों को, वो समझ ही नहीं पाता है कि इसका मतलब क्या है, ये n, n plus two, n plus four का मतलब क्या है, है ना। मतलब कि कोई नंबर है उसमें जब तुम एन से भाग दे रहे हो तो रिमाइंडर जीरो आएगा। यहाँ पे है कि जब सॉरी तीन से भाग दे रहे हो तो रिमाइंडर टू आएगा, और यहाँ पे जब तीन से भागा दोगे तो रिमाइंडर क्या आएगा जरा बता दो। ये एन प्लस फोर है, अगर इसमें एन तीन से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर क्या आएगा, एक आएगा। बहुत बढ़िया, मतलब ये जान गए हो ना, ये यहां से समझ गए हो ना कि एन प्लस वन टाइप का नंबर और एन प्लस फोर टाइप का नंबर सेम होता है, क्योंकि एन प्लस फोर को हम क्या लिख सकते हैं, एन प्लस फोर को एन प्लस थ्री और प्लस वन, तो एन प्लस थ्री। तो एन का वैल्यू यदि कोई भी इंटीजर इसमें डालोगे तो जो तीन से डिविजिबल वाला नंबर है वो या तो ये फॉर्म लेगा या तो ये फॉर्म लेगा या तो ये फॉर्म लेगा। जैसे एन का वैल्यू मान लो हम टू डालते हैं तो दो डालेंगे तो हमारा कौन सा तीन से डिविजिबल वाला दे देगा, ये नहीं देगा। दो डालेंगे तो ये दो होगा, ये होगा आपका चार और ये होगा छः, तो ये तीन से डिविजिबल हो गया कि नहीं हो गया?
हो गया ना। एन का वैल्यू मान लो थ्री डालें तो थ्री डालोगे तो यही डिविजिबल हो जाएगा, आ ये नहीं होगा। तीन दो पाँच और तीन आ चार सात, ये नहीं होगा। अब एन का वैल्यू चार डालोगे तब ये नहीं होगा, चार दो छः ये हो जाएगा, चार और चार और चार आठ, मतलब कि ये हो जाएगा। मतलब कि अगर तीन से डिविजिबल होना है और आप कोई ये इंटीजर्स डाल रहे हो तो इन तीनों में से ही कोई एक नंबर आएगा जो तीन से डिविजिबल हो जाएगा, है ना। क्वेश्चन समझ गए? लेकिन ये नंबर को रख रख के नहीं दिखाना है हमें, हमें ये बात को प्रूफ करना है कि जो नंबर आएंगे वो n, n plus two, n plus four type के आएंगे, ये तीन से डिविजिबल होने वाले नंबर हैं, इन्हीं में से कोई ना कोई एक आएगा। इसीलिए लिखा है कि so that one and only one out of this या दिस या दिस, इनमें से ही कोई होगा जो होगा इज डिविजिबल बाई थ्री, जो तीन से डिविजिबल होगा। कब? Where n is any positive integer. आप एन का कोई भी पॉजिटिव इंटीजर डाल लो, या तो तीन से डिविजिबल होना होगा तो ये इस फॉर्म का जनरेट करेगा, या इस फॉर्म को जनरेट करेगा, या इस फॉर्म को जनरेट करेगा। अब देखो क्या करेंगे, इसको कैसे बनाएंगे। क्वेश्चन है कि इसको हम लोग कैसे बनाएंगे। अब प्लीज देखो, हम एक नंबर सेलेक्ट करते हैं जो दुनिया में एग्जिस्ट करता है, है ना, दुनिया में एग्जिस्ट करता है कोई number a. Let select a number, a number a, है ना, then a positive लिख लेना, let select a positive number, a positive integer लिखो और ज़्यादा बेहतर है, पॉजिटिव इंटीजर ए, है ना। Then अगर मान लो एक नंबर हम पॉजिटिव इंटीजर सेलेक्ट किए ए, तो अगर हम ए को अगर सेलेक्ट कर लिए हैं और ए में अगर हम तीन से भागा दे रहे हैं, कोई भी नंबर है हम किसी चीज़ से भाग दे सकते हैं ना, तो हम उसको तीन से भागा दे रहे हैं। तो अगर मान लो कोई भी इंटीजर सेलेक्ट होगा तो उसको तीन से भागा देंगे तो क्या होगा, एक इसको डिवाइड करेंगे तो हो सकता है कि पूरी तरह से डिवाइड लग जाए, और हो सकता है कि रिमाइंडर छोड़ दे, यही ना होगा। तो अगर मान लो कि हम जो है तीन से भाग दे रहे हैं ए को, तो कुछ ना कुछ क्वासिएंट आएगा और कुछ ना कुछ यहाँ घट कैलकुलेशन होने के बाद रिमाइंडर आएगा। ये बात समझ में आ रही है?
तो होगा क्या, तो क्या हम ये लिख सकते हैं, then, then हम ये बात लिख सकते हैं कि a is equal to क्या होगा हमारा थ्री इंटू क्यू प्लस are, जहां पे, जहां पे रिमाइंडर जो होगा कभी भी तीन से बड़ा तो नहीं हो सकता है, क्योंकि हम तीन से ही भागा दे रहे हैं। तो तीन से भागा दे रहे हैं तो क्या होगा, वो रिमाइंडर या तो जीरो हो जाएगा, पूरी तरह से कट जाएगा, या तो एक होगा या तो दो होगा। तीन अगर रिमाइंडर कैसे आ जाएगा, तीन रहेगा अगर मान के चलो यहाँ पे, तो हम भागा ले जा सकते हैं ना तीन एकम तीन बार में। तो कोई भी दुनिया के नंबर को जब हम तीन से भाग देते हैं, यही चीज़, यही चीज़ आप प्रीवियस लेक्चर्स में देखोगे तो बहुत बढ़िया से फोकस किए हुए हैं कि काहे भैया तीन से डिवाइड करने पर रिमाइंडर जो है जीरो वन टू ही आता है। और दुनिया का कोई भी नंबर हम सेलेक्ट किए हैं ए, कोई भी पॉजिटिव नंबर ए है वो एग्जिस्ट करेगा तो या तो, अ, उसको भागा देंगे तो रिमाइंडर जीरो आएगा, या तो एक आएगा, या तो दो आएगा। अब जरा सोचो कि ए एनी नंबर था, वो यही ना रूप लिया थ्री क्यू प्लस आर का, तो मान लो लेट या when, when remainder बराबर जीरो, तो रिमाइंडर जीरो होगा तो क्या होगा, ए बराबर थ्री क्यू होगा ना, बोलो। और लेट व्हेन, या लेट मत करो, व्हेन रिमाइंडर बराबर वन, तब ए किस रूप का होगा, थ्री क्यू प्लस वन। या व्हेन रिमाइंडर बराबर टू होगा तब जो है तुम्हारा नंबर क्या किस तरह का होगा, ए बराबर three Q plus one minute, तब रिमाइंडर तुम्हारा क्या हो जाएगा टू, यानी कि थ्री क्यू प्लस टू है कि नहीं। ये समझ में आ गया बात। अब जरा सोचो कि तुम्हारा नंबर किस किस तरह का आया हुआ है, या तो थ्री क्यू टाइप आया हुआ है, या three Q plus one type आया हुआ है, या three Q plus two type आया हुआ है, यही ना नंबर आया हुआ है। अब ये नंबर को देखो, n है, n प्लस टू है, n प्लस फोर है, तो आखिर जब n से हम मान के चलो कि n से जब हम भाग दे रहे होंगे तो यहाँ पे रिमाइंडर क्या आ रहा होगा, पूरी तरह से कट गया ना। जब हम n से भाग देंगे तो ये पूरी तरह से कट गया, इसमें हम n से भाग देंगे तो एक n कटेगा, दो बच जाएगा।
इसमें हम n से भागा देंगे तो क्या होगा, n cut जाएगा, चार बचेगा। तो n से भागा नहीं देना है एक्चुअली। अगर हमको ये प्रूफ करना है कि थ्री से डिविजिबल है, एक मिनट, अब देखो यहाँ पे मान के चलो जब हम तीन से भाग देंगे, तीन से, तो n कोई भी पॉजिटिव इंटीजर हो, n कोई भी पॉजिटिव इंटीजर हो, जब हम तीन से भाग देंगे, भाग देंगे तो हम तो ये यही ना कहेंगे कि भैया n किस किस तरह का नंबर हो सकता है जो अभी आया हुआ है। दुनिया का कोई भी नंबर a जो है वो तीन से भाग देने के बाद किस किस तरह का रह सकता है, या तो थ्री क्यू टाइप का रह सकता है, या थ्री से डिवाइड करने पर रिमाइंडर वन छोड़ेगा, या तीन से डिवाइड करने पर रिमाइंडर दो छोड़ेगा, यही ना। अब इसको देखो जरा, इसमें भी हम तीन n के जगह पे हम क्या रखेंगे, तीन क्यू रखेंगे, फिर अगला n के जगह पे थ्री क्यू प्लस वन रखेंगे, है ना। एक ही से काम चल जाएगा। वैसे थ्री क्यू भी रखोगे तो भी तीनों में से, तीनों का तीनों ये रूप ले लेगा। इसमें n के जगह पे तुम थ्री क्यू रख दोगे तो थ्री क्यू हो जाए, ये क्या हो जाएगा थ्री क्यू, और यहाँ थ्री क्यू रखेगे तब थ्री क्यू प्लस टू होगा, होगा ना। आ, n के जगह पे यहाँ थ्री क्यू डालोगे तब थ्री क्यू प्लस फोर होगा। तो इन्होंने बोला था ना कि where n is any positive integer, तो जो हमारा n है एनी पॉजिटिव इंटीजर, वही n a माने हुए हैं हम। Let select a positive number a, मतलब पॉजिटिव नंबर आप n बोल सकते हो, let a positive number n बोल सकते हो। तो यहाँ n अगर बोलोगे, यहाँ n बोलोगे तो तुम्हें यहाँ पे क्या लिखना चाहिए कि आपने n में भाग दिया है तीन से, तो आपका कुछ ऐसे कहानी हो रहा होगा, यहाँ पे q आ रहा होगा और यहाँ पे रिमाइंडर आ रहा होगा, है ना। इसका मतलब जो बीच में a बराबर लिखे थे वो n बराबर लिखेंगे, तो n बराबर तुम्हारा थ्री क्यू प्लस आर आया, तो भैया क्या हो जाएगा, आप n, n जो है या तो थ्री क्यू टाइप होगा रिमाइंडर जीरो डालने पे, या थ्री क्यू प्लस वन होगा रिमाइंडर वन डालने पे, या थ्री क्यू प्लस टू होगा। तो यही तुम्हारा n है। अब n का वैल्यू इसमें डाल के देख लो, कोई भी n डालोगे यही तीनों में से ती-, तीनों में से कोई ना कोई एक नंबर आ जाएगा, कोई भी डालोगे, या ये डालो चाहे ये डालो। अब वही चीज़ हम आपको डाल के दिखाएंगे। हम इसको मिटा सकते हैं ना, इसकी आवश्यकता नहीं है हमको। देखोगे आप ध्यान से देखोगे, अगर हम n मान लेते हैं, लेट, यहाँ पे देखना, let n is equal to three q, है ना। अगर n कोई भी पॉजिटिव इंटीजर हमको दिया गया है तो n मान लेते हैं कि वो थ्री क्यू है, माने तीन से डिविजिबल हो जाने वाला नंबर है। तो अगर थ्री क्यू हम डालेंगे इसमें तो क्या होगा, इन्हीं में से कोई ना कोई नंबर आएगा। कैसे, देखो यहां से थ्री क्यू आया, थ्री क्यू प्लस टू आया और थ्री क्यू प्लस फोर आया। तो बताओ अगर हम n का वैल्यू थ्री क्यू माने थे तो ये जो नंबर आया उसमें से कौन डिविजिबल है, थ्री क्यू डिविजिबल है, आइए डिविजिबल नहीं है, दो रिमाइंडर दे देगा। आइए तीन से डिवाइड करने पे एक रिमाइंडर दे देगा, क्योंकि थ्री क्यू प्लस फोर को हम लिख सकते हैं थ्री क्यू प्लस थ्री या प्लस वन, तो ये तीन से डिविजिबल होने वाला नंबर है तो इसको हम थ्री एम बोल सकते हैं या प्लस वन, तो तीन से डिविजिबल हो गया, वन रिमाइंडर छोड़ दिया, ठीक है ना। तो अब जरा सोचो कि ये तीन क्यू डालने पे इन्हीं में से, इन्हीं में से कोई ना कोई एक आएगा, मतलब तीन से डिविजिबल है। बोला है ना उन्होंने कि इसी में से कोई ना कोई नंबर जनरेट होगा। तो जब हम इसमें डालें तो तीन से डिविजिबल होने वाला नंबर हमको ये वो मिल गया कि नहीं मिल गया, ये वाला। अब दुनिया का कोई भी नंबर या तो three Q plus one type होगा, अगर थ्री क्यू नहीं होगा तो क्या होगा, थ्री क्यू प्लस वन होगा। अब थ्री क्यू प्लस वन इसमें डालेंगे तो निश्चित रूप से इन तीनों में से कोई ना कोई एक जो नंबर होगा वो तीन से डिविजिबल हो जाएगा। तो जरा डाल के देखते हैं कौन सा होगा, पता चल जाएगा हमें। एक मिनट रुक जाओगे, थोड़ा सा मिटा देते हैं अच्छे से। अब देखो जरा, हम मान लो n बराबर ले लेते हैं थ्री क्यू प्लस वन, क्योंकि रिमाइंडर वन छोड़ेगा। अब ये चीज भी अगर हम इसमें से किसी एक में डालें, माने तीनों में, तीनों में डालें, तो कोई ना कोई निश्चित रूप से आ जाएगा तीन से पूरी तरह से डिविजिबल। डालते हैं तो अगर यहाँ पे डालेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये डायरेक्ट थ्री क्यू प्लस वन ही होगा। यहाँ डालेंगे तो क्या होगा, थ्री क्यू प्लस वन और फिर प्लस में टू। यहाँ पे एन के जगह पे अगर हम थ्री क्यू प्लस वन डालें तो ये क्या हो जाएगा, थ्री क्यू प्लस वन और प्लस फोर, यानी कि नंबर किस किस तरह का आया, three Q plus one type का, थ्री क्यू प्लस थ्री टाइप का और थ्री क्यू प्लस फाइव टाइप का। तो जरा देखो ये तीन से डिविजिबल हो गया ना, बीच वाला पूरी तरह से तीन कॉमन आ गया, तो आइए रिमाइंडर वन छोड़ेगा और ये रिमाइंडर दो छोड़ेगा, पता है ना, क्योंकि इसे हम लोग लिख सकते हैं थ्री क्यू प्लस थ्री और प्लस टू, तो तीन से डिविजिबल हो जाएगा लेकिन टू रिमाइंडर छोड़ देगा। तो इन्होंने भी यही बोला था कि इनमें से तीनों में से कोई ना कोई एक होगा जो तीन से डिविजिबल होगा, इसके अलावा नहीं होगा। अब जो है n का वैल्यू हम डाल लेते हैं, मान लो लेट n का value three Q plus two, तो थ्री क्यू प्लस टू डालेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये, ये तो थ्री क्यू प्लस टू ही रहेगा, ये क्या हो जाएगा थ्री क्यू प्लस फोर हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा थ्री क्यू प्लस सिक्स हो जाएगा। अब इसमें से तीन कॉमन नहीं आ जाएगा, थ्री क्यू प्लस टू, तो तीन से डिविजिबल हो गया कि नहीं ये नंबर। तो यही बात हमको प्रूफ करना था ना कि दुनिया का कोई भी नंबर जो तीन से डिवाइड हो जाए वो या तो एन टाइप होगा या एन प्लस वन टाइप होगा या एन सॉरी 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 या तो तीन से डिविजिबल है तो एन टाइप होगा या एन प्लस टू टाइप होगा या एन प्लस फोर टाइप होगा। समझ में आ रहा है बात? तो ये प्रूफ हो गया कि नहीं हो गया? तो फिर से समझो कि हम क्या लिखेंगे, फिर से एक बार समझ लो, रिकैप कर देते हैं सारा कहानी को। हमको ये बात प्रूफ करना था कि तीन से डिविजिबल होने वाला जो नंबर है वो तीन गो नंबर में से कोई ना एक, कोई एक रूप ले रहा होगा, या तो एन टाइप रूप ले रहा होगा या एन प्लस टू टाइप रूप ले रहा होगा या एन प्लस फोर टाइप रूप ले रहा होगा। अगर हम वो पूरी तरह से तीन से डिविजिबल होगा तब। तो हम क्या किए कि हम मान लिए अपने दुनिया में कोई भी एक number n, positive integer n जो था, अब वो पॉजिटिव इंटीजर अगर है तो हम उसमें तीन से भाग देंगे तो क्या होगा, तीन से भाग देने पे या तो पूरी तरह से कट जाएगा, या तो रिमाइंडर एक छोड़ेगा या रिमाइंडर दो छोड़ेगा, तीन नहीं छोड़ सकता है। या तो रिमाइंडर जीरो हो जाएगा, या तो एक होगा, या तो दो होगा। मतलब हमें नंबर मिल गया three Q type, three Q plus one type, three Q plus two type, माने कोई भी पॉजिटिव इंटीजर अगर लेंगे तो वो यही तीनों में से कोई ना कोई एक रूप होगा। अब इनमें से किसी एक को यहाँ पे हम पुट किए तो निश्चित रूप से इन तीनों नंबर में से कोई ना कोई एक आ गया जो तीन से डिविजिबल था, तो उन्होंने बोला था यही बात प्रूफ करने के लिए। फिर हम अगर मान लो ये थ्री क्यू प्लस वन डालें तो थ्री क्यू प्लस वन डालने पे भी तीनों में से कोई ना कोई एक डिवाइड हो गया तीन से। आया समझ में बात? ओके, प्रिंट कर लीजिए, कर लीजिए।